हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि पक के जाने के बाद आगे क्या होता है। तो आइए शुरू करते हैं इसे। फ्लूट कहता है, अब मेरी बारी है। तो क्विंस कहता है, हाँ हाँ, अब तुम्हारी ही बारी है। तुम्हें ऐसा दिखाना है कि तुम समझ रहे हो रैमस कुछ नॉइज सुनकर बाहर चला गया है और वो थोड़ी देर में वापस आ जाएगा। तो फ्लूट कहता है, जो दिस्बी का रोल प्ले कर रहा था, सबसे दीप्तिमान पिरामस, आप लिली की तरह वाइट हो और रोज बुश में खिले रोज की तरह हो। आपके जैसा नौजवान कोई भी नहीं है और आप एक बहुत ही लवली ज्यू हो। आप घोड़े की तरह फुर्तीले हो जो कभी भी थकता नहीं है। पिरामस, मैं आपसे नीनी के ग्रेव पे मिलूंगी। फ्लूट को यहाँ पे नीनी नहीं नीनस बोलना था। ये किसी का टॉम्ब होगा, लेकिन नीनी का मतलब होता है मूर्ख व्यक्ति। तो क्विंस उसे फटाफट कहता है, क्या ये सब बोल रहे हो? नीनी नहीं नीनस। और तुम्हें इतनी सारी बकवास नहीं करनी है, तुम्हें सिर्फ पिरामस को रिप्लाई देना है। तुम्हें अपनी पूरी लाइन एक बार में बोलनी है। तुमने अपना क्यू भी मिस कर दिया। तुम्हें नेवर गेट टायर्ड बोलना था और तुमने क्या कहा? नेवर गेट्स टायर्ड। अब पक और बॉटम फिर से एंटर करते हैं। पक ने अपने जादू से बॉटम का सर गधे के सर में चेंज कर दिया था। तो बॉटम जैसे ही पिरामस बन के स्टेज पे आता है और दिस्बी से कहता है, अगर मैं हैंडसम होता मेरी प्यारे दिस्बी, तब भी मैं बस तुम्हें ही चाहता। फ्लूट बॉटम को देख के डर जाता है क्योंकि अब उसका सर गधे के सर में चेंज हो चुका था। तो वो कहता है, बचाओ बचाओ, ये तो राक्षस आ गया, ये हम सबको मार डालेगा, भागो भागो। क्विंस, फ्लूट, स्नग, स्नाउट और स्टारवेलिंग सारे लोग वहां से भागने लगते हैं। तो बॉटम कहता है, ये सब भाग क्यों रहे हैं? पक्का ये सब मुझे डराने के लिए मजाक कर रहे हैं। स्नाउट फिर से आता है और आके बॉटम को कहता है, बॉटम तुम बदल चुके हो, तुम्हारा सर क्या हो गया? तो बॉटम उसे डांटते हुए कहता है, तुम्हें क्या लगता है मेरे सर पे क्या आ गया है? तुम गधे की तरह क्यों बात कर रहे हो? ये सुनकर स्नाउट उसे कुछ भी नहीं कहता और वहां से चला जाता है। तभी क्विंस वहां पे फिर से आता है और कहता है, भगवान तुम्हें बचाए बॉटम, भगवान तुम्हें बचाए, तुम चेंज हो चुके हो। ये बोलकर क्विंस भी वहां से निकल जाता है। तो बॉटम कहता है, ये सब क्या ये लोग बोल रहे हैं, ये सब मिलके मुझे गधा बनाना चाहते हैं, मुझे डराने के लिए, पर मैं यहाँ से नहीं जाऊंगा। वो चाहे कुछ भी करे या फिर कुछ भी कहे, मैं इधर से उधर मूव करता रहूँगा और अपना गाना गाता रहूँगा ताकि उन्हें ये ना लगे कि मैं डर गया हूँ। और वो अपना गाना गाना शुरू कर देता है। The blackbird so black of hue, with orange tawny bill, the throstle with his note so true, the wren with little quill. वो ऐसे ही करके अपना गाना गाए जा रहा था। बॉटम का गाना सुनकर टाइटेनिया अपने नींद से जाग जाती है और वो कहती है, कौन मुझे मेरे फ्लावर के बेड से उठा रहा है? और फिर बॉटम की तरफ देखने लगती है जो लगातार अपना गाना गाए जा रहा था। टाइटेनिया उससे कहती है, फिर से गाओ स्वीट ह्यूमन, प्लीज़, मुझे तुम्हारी आवाज़ बहुत पसंद है, मैं तुम्हें बहुत पसंद करती हूँ। मैं जानती हूँ कि मैंने पहली बार तुम्हें देखा है, लेकिन तुम इतने अच्छे हो, तुम्हारी आवाज़ इतनी अच्छी है कि मैं तुम्हें पसंद करने लगी हूँ। उसकी बात सुनकर बॉटम कहता है, मुझे नहीं लगता कि आपके पास कोई ख़ास रीज़न है मुझे पसंद करने के लिए, और मुझे ऐसा लगता है कि आजकल प्यार करने के लिए कोई रीज़न की ज़रूरत नहीं होती है। और ये सुनकर तो और भी ज़्यादा दुख होता है कि दो म्यूचुअल फ्रेंड्स एक दूसरे को इंट्रोड्यूस ही नहीं करवाते। फिर वो हंसते हुए कहता है कि मैं बस मजाक कर रहा हूँ। टाइटेनिया उससे कहती है कि तुम जितने ज़्यादा सुंदर हो उतने ही ज़्यादा बुद्धिमान भी। तो बॉटम कहता है, नहीं नहीं, ये सच नहीं है। अगर मैं इतना स्मार्ट होता कि मैं इस जंगल से निकल पाऊँ तभी मैं खुद को बुद्धिमान समझूंगा। तो टाइटेनिया उससे कहती है कि तुम इस जंगल से निकलने के बारे में मत सोचो, क्योंकि अगर तुम चाहो या ना चाहो तब भी तुम्हें इस जंगल में रहना ही पड़ेगा। मैं कोई साधारण परी नहीं हूँ, मैं यहाँ की रानी हूँ, यहाँ मेरा राज चलता है और मैं तुमसे प्रेम करती हूँ, इसलिए तुम्हें मेरे साथ चलना पड़ेगा। मैं तुम्हें बहुत सारे फेरी सर्वेंट भी दूंगी और वे तुम्हें समुंदर की गहराई से बहुत सारे मोती लाके देंगे, और जब तुम फ्लावर की बेड पे सो रहे होगे तो वो तुम्हारे लिए गाना भी गाएंगे, और मैं तुम्हें हमारे जैसे ही फेरी में बदल दूंगी, और जैसे ह्यूमंस मरते हैं तुम वैसे कभी भी नहीं मरोगे। फिर वो अपने फेरीज को बुलाती है, इधर आओ पीस ब्लॉसम, कोबवेब, मोथ और मस्टर्ड सीड। टाइटेनिया की बात सुनकर चारों फेरीज वहाँ पे आते हैं। फिर बारी बारी से पीस ब्लॉसम, कॉबवेब, मोथ और मस्टर्ड सीड जवाब देते हैं, मैं आ गया, मैं भी आ गया और मैं भी आ गया। फिर सब एक साथ पूछते हैं, हमें किधर जाना है? टाइटेनिया उन सबको ऑर्डर देती है कि इस जेंटलमैन के साथ सारे लोग काइंड और पोलाइट रहेंगे, मतलब सारे लोग अच्छे से बिहेव करेंगे, और ये जहाँ भी जाए इसके पीछे पीछे ही जाएंगे, इसके लिए गाना गाएंगे और डांस भी करेंगे, इसे खाने के लिए जो भी चाहिए होगा वो सब ला कर देंगे, बी के वैक्स से कैंडल भी बनाएंगे।
और बटरफ्लाई के कलरफुल विंग से इनके लिए फ़ैन भी बनाना है, ताकि ये जब सो रहे हों तो इन्हें छोटे-छोटे कीट परेशान न करे। तुम सारे लोग इसकी सारी बातें मानोगे। ये सब सुनकर पीस ब्लॉसम बॉटम से कहता है, हेलो इंसान। फिर कॉबवेब, मोथ और मस्टर्ड सीड तीनों ही बारी-बारी से हेलो करते हैं। तो बॉटम उन सबसे कहता है, मुझे माफ़ कीजिएगा सर, क्या आप सब मुझे अपना नाम बता सकते हैं? तो कॉबवेब अपना नाम बताता है। एक्चुअली कॉबवेब का मतलब होता है मकड़ी का जाल। तो बॉटम उसका मजाक उड़ाते हुए कहता है, मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ सर, अगर मेरी उंगलियाँ कभी कट जाए तो मैं आपको बैंडेज के रूप में भी इस्तेमाल कर सकता हूँ। फिर पीस ब्लॉसम से पूछता है, आपका नाम क्या है? पीस ब्लॉसम उसे जवाब देता है, पीस ब्लॉसम। पी ब्लॉसम मतलब हुआ मटर। बॉटम उसका भी मजाक उड़ाते हुए कहता है, अपनी मम्मी मिसेस पी पॉड और अपने पापा मिस्टर पी पॉड को मेरा रिगार्ड दीजिएगा, मैं आपके बारे में और भी जानना चाहूँगा। फिर वो मस्टर्ड सीड से उसका नाम पूछता है तो मस्टर्ड सीड भी अपना नाम बता देता है। और मस्टर्ड का मतलब तो आप लोगों को पता ही है, सरसों, और इसका तेल हम लोग अपने किचन में इस्तेमाल करते हैं। तो बॉटम उसका भी मजाक उड़ाता है और कहता है, मिस्टर मस्टर्ड सीड, मैं आपको भी बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ। आपकी ही फैमिली के बहुत सारे मेंबर की वजह से लोग उन बेचारे बीफ को खाते हैं। बीफ का मतलब होता है गाय का मांस। और मैं आपको एक बात और बता दूं कि आपकी ही फैमिली की वजह से मेरी आंखों में बहुत बार आंसू भी आते हैं। अगर आप लोगों ने सरसों का तेल इस्तेमाल किया होगा या फिर उसमें किसी चीज़ को फ्राई किया होगा तो आप लोगों को पता होगा कि उस तेल के वेपर की वजह से हमारी आंखों में जलन होने लगती है, जिस वजह से आंखों में आंसू भी आ जाते हैं। तो बॉटम वही कह रहा है, आपके बारे में और भी बहुत कुछ बातें करनी है मिस्टर मस्टर्ड सीड। जब इन सब का इंट्रोडक्शन हो जाता है तो टाइटेनिया कहती है कि इसका ख्याल रखना, इसे मेरे स्लीपिंग एरिया में ले जाओ, लगता है आज बारिश होने वाली है, इस वजह से तो आज सारे फूल भी मुरझा जाएंगे। इतना कह के सारे लोग वहाँ से चले जाते हैं और ड्रामा यहीं पे एंड हो जाता है। तो आप सबको पता ही चल गया होगा कि टाइटेनिया बॉटम को इतनी ज़्यादा प्रायोरिटी क्यों दे रही थी, क्योंकि पक ने उसकी आईलिड्स पे वो मैजिकल फ्लावर जूस डाल दिया था और टाइटेनिया ने आंख खोलते ही सबसे पहले बॉटम को देखा, जिस वजह से वो बॉटम से प्रेम करने लगी थी। तो ये यहीं पे एंड होता है। आई होप आप लोगों को पसंद आई हो। Thank you for watching.